तो दोस्तो हेल्थ हमारे लाइफ की सबसे इंपोर्टेंट जीज होती है और इसे ढीक रखना हमारी सबसे पहली रिस्पोंसिबिलिटी है और इसी चीज को ध्यान में रखते हुए आज की इस वीडियो में मैं अन्बॉक्स और रिवियो करने वाला हूँ निसकोमेट कम्पनी की तरफ से share screen blood glucose monitoring system सिंपल भाषन में diabetes चेक करने की machine है और यहाँ पर यह निसकोमेट कम्पनी की तरफ से आती है निसकोमेट की अगर मैं बात करूं तो यह बहुत ही पुरानी कम्पनी है 1982-83 के time से चल रही है और यहां पर यह ऐसी medical equipants and gadgets बनाती है तो फिलाल के लिए यहां पर इस वीडियो में मैं इसे unbox करके दिखाऊंगा और मैं आपको पताऊंगा आपको इसे use कैसे करना है So without wishing any time start करते इस वीडियो को तो दूस्तों यह निसको मेट कंपनी की तरह से आया हुआ blood glucose monitoring system और यहां पर आपको इसके उपर design देखने को मिल जाती है नीचे यहां पर इसके features के बारे में बताया हुआ है bi-directional है यानि कि आप दोनों साइड से blood sample उसमें insert कर सकते हो lifetime warranty है और बहुत ही कम blood का sample यह लेगा और साधियाद आपको 8 seconds की testing time मिल जाती है यहां पर आपको back side पर और specification साथ में आपको देखने को मिल जाती है और साधियाद यहां पर आपको कैसे use करना है वो भी बताया हुआ है इसी use करना काफी साथ सिंपल है मैं आपको वीडियो में बताऊंगा और यहां पर आपको box के side पर लिखा हुआ देखने को मिल जाती है कि क्या क्या box में मिलेगा जो कि एक आपको आपका glucose meter 25 strips, lancing device 25 आपको lancers मिल जाते है carrying case और साधियाद एक user manual भी आपको देखने को मिल जाएगी तो चलिए इस box को जिल्दी से open कर लेते हैं और देखते हैं हमारा glucose meter कैसा है तो यहां पर आपको एक काफी अच्छा और secure box देखने को मिल जाते है blue color में और इसके box की quality है बहुती ज़दा अच्छी है मतलब अगर आपके हाथों से कभी गलती से गेर भी जाते है तो भी यह तूटेगा नहीं इसके अंदर आपको आपका device और उसके साथ काम आने वाली सारी चीज़े आपको fit करके रखी वी देखने को मिल जाते है तो चलिए एक ही करके देखते हैं हमें इसमें क्या क्या देखने को मिल जाते है तो यहाँ पर आपको सबसे पहले एक lancing device मिलता है जो कि एक pen की shape में pin रहता है जिसका use हम blood sample निकालने के लिए करेंगे इसे twist करके simply आप open कर सकते हो और इसे use करना कैसे है मैं वो आपको वीडियो में आगे बताने वाला हूँ और यहाँ पर आपको इसके उपर कुछ numbers देखने को मिल जाते है यह आपके skin के type के हिसाब से आपको कितना deep hole करना है उसके लिए है यहाँ पर next हमें देखने को मिल जाते हैं यहाँ पर कुछ lancets basically 25 pins दिये हुए lancing device के अंदर डाल के आपको blood sample लेने के लिए next आपको यहाँ पर 25 strips देखने को साथ में मिल जाती है और company ने बोला है कि यह bi-directional है यानि कि मैं उसका एक बार आपको मतलब समझा जेता हूँ एक strip को लेके तो हम एक strip को यहाँ पर इसे निकाल लेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं जो blood sample लेने वाली line है वो आपको दोनों side पर देखने को मिल जाती है यानि कि आप left and right दोनों side से इसमें blood का sample डाल सकते हो क्योंकि बाकी सारे आपने strips में देखा रहेगा दूसरे brands के कि उनका blood sample लेने वाला जो side रहता है या तो top रहता है या तो front side पर रहता है तो यह आपर आपको दोनों side पर मिल जाती है तो चलिए इसे रखके हम देख लेते हैं और क्या मिलता है तो यहाँ पर आपको एक battery देखने को मिल जाती है जो कि है CR2032 तो यह easily आप इसमें डाल के आप easily इसे use कर सकते हो तो चलिए अभी next हम आजाते हमारे main system के तरफ जिसके थुरू हम यह blood sample लेके उनका test कर पाएंगे तो यहाँ पर यह काफी जादा light weight है उपर आपको शॉर स्क्रीन की आपको branding देखने को मिल जाती है एक display आपको सामने देखने को मिल जाते है और दो buttons भी आपको देखने को मिल जाते है यानि कि आपके checking होने के बाद आपको जरा भी उसे हाथ लगाने की जरूत नहीं है सिदा आप इसे push करके easily fake सकते हो back side पर यहाँ पर आपको और भी information देखने को मिल जाएगी तो आप इसे read कर सकते हो वीडियो pause करके और यहाँ पर आपको main compartment मिल जाता है आपके battery का तो इसमें हम battery डालके easily इसे start कर लेंगे तो चलिए अभी इसे हम try करके देख लेते हैं कि यह कैसे काम करता है इससे start करने के लिए आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है आपको इससे back side से open करके इसमें cell को insert करना है और यह automatically एक beep sound के बाद चालो हो जाएगा इसके उपर दिये हुए button से आप date and time easily set कर सकते हो और even आपके memory function को भी access कर सकते हो इसी use करने से पहले आपको एक और एक चीज़ का ध्यान रखना है यहाँ पर इसके जो strip का box है उसके उपर एक number यानि की code लिखा रहेगा वो आपको machine में insert करने के बाद भी same code दिखता है वो आपको एक बाद चेक करना है तो यहाँ पर आपको 6, 9, 7 लिखा हुआ देखने को मिल जाता है तो इसलिए हम यह machine के इस strip को add करते है और यहाँ पर भी आपको same number देखने को मिल जाता है तो यह आपको चालू करने से पहले एक बाद चेक कर लेना है तो दोस्तों अभी बार यह हमारे lancing device को set करने की तो यहाँ पर यह device के थुरू आप easily sample ले सकते हूँ मैं वीडियो में बता चुका हूँ तो easily इसे हमें twist करना है और यह भार आ जाएगा इसके अदर अभी हम lancet को fit करेंगे तो यह मेरे पास है तो easily इसके अंदर मैं ऐसे plug कर देता हूँ और कभी आपको इसे निकालना भी पड़ा तो simply यहाँ पर भी उसका function दिया हुआ है तो इसे आप निकाल सकते हूँ तो वापस से मैं इसमें लगा देता हूँ और उपर के साइट पर आपको एक seal मिलेगी जिसे आपको twist करके निकाल देना है और इसके बाद आप easily इसे use कर पाऊगे तो अभी मैं यहाँ पर इसके जो cap है उसे fit कर देता हूँ और अब यह जो device है वो ready to use है आपको बस यहाँ पर नीचे से pull करके यह button को press करना है तो इसलिए आप ऐसे इसे use कर पाऊगे तो चलिए जल्दी से इसे test करके हम देख लेते है तो दोस्तों आपको इसे activate करने के लिए simply उस strip अंदर डाल देनी है और यह activate हो जाएगा और उसी टाइम पर आपको लांसिंग डिवाइस से blood का sample लेना है ताकि आप इस strip पे उसे लगा सको और simply आपको इसे ऐसे side से touch कर देना है left or right कोई भी side से आप touch कर सकते हो और आपको 8 second तक रुकना है और automatically जो results से आपको दिखने लग जाएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते है 160 दिखा रहा है यानि की diabetes है 160 तो आप बहुत easily ऐसे चेक कर सकते हो और यहाँ पर अगर आपको जो ejection है वो करना है यहाँ से strip को तो आप इसे simply ऐसे push कर सकते हो तो यह automatically निकल जाएगी तो दोस्तों आपने इसकी unboxing तो देख ली बढ़ यहाँ पर अगर मैं बात करो इसकी overall build quality की तो वो भी बहुत ही अच्छी है बहुत ही handy device है और साथियाद आप इसे easily किदर भी carry कर के लेके जा सकते हो अगर मैं यहाँ पर बात करो इसकी जो strips है 25 strips जो आपको साथ मैं मिलती है वो अगर आपको वापस से linear तो comparatively बहुत जादा reasonable आती है बाकी company के strips से अभी यहाँ पर main बात करे accuracy की तो मैंने इसे compare किया था मेरे पास जो बाकी machines है उससे और इसकी जो accuracy and quality है वो up to the mark है यहाँ पर आपको बहुत सारे अच्छे features भी देखने को मिल जाते है इसके जाथ जैसे आपको bi-directional strip मिलती है यारी कि आप दोनों साइट से इसमें blood sample डाल सकते हैं जैसे मैंने आपको वीडियो में बताया था साधियात यहाँ पर आपको lifetime warranty देखने को मिल जाती है और यहाँ पर आपको इसमें ejection system भी मिल जाता है अगर आपको यह product अच्छा लगते है तो मैं इसकी link आपको description में दे दूँगा आप वहाँ से जाके easily buy कर सकते हैं साधियात यहाँ पर आपको nisco mad company की तरफ से और भी products देखने हैं तो उसकी भी मैं लिंक description में दे दूँगा आप उनकी YouTube चैनल को भी जाके चेक आउट कर सकते हैं उनके सारे product वहाँ पर लिश्टेने दोस्तों वीडियो अच्छी लगी मेरे चैनल को subscribe कर लेना और साधियात अगर आप कोई product related कोई भी query है या फिर कोई भी वीडियो के related कोई भी query है तो आप मुझे directly Instagram पर पूछ सकते हैं मैं Instagram की link भी description में दे दूँगा और आज के लिए इतना ही मैं हुरी शब ग्रोवर और आप देख रहे हैं बॉक्स एनरजी